Hi divine family, welcome back to the channel. How are you all? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, डिवाइनली ब्लेस्ड हैं, टोटली सेफ हैं, सिक्योर हैं। uh, आप में से कुछ लोगों की एनर्जी मैं चैनलाइज कर रही हूँ जो हेल्थ इश्यूज फेस कर रहे हैं। हो सकता है आपको कुछ uh, जुकाम, बुखार या you know stomach upset हो, ठीक है। हो सकता है गैस्ट्रिक इशू हो रहा हो, ओके। तो हो सकता है रिसेंटली आपके रूट चक्रा को ब्लॉक करने की कोशिश करी गई हो, लेकिन वो सारे जो ब्लॉकेजेस हैं वो अब रिमूव किए जा रहे हैं, ठीक है। They are totally removed and जो भी ब्लॉकेजेस वगैरह थे आपकी लाइफ में वो पूरी तरह से रिमूव कर दिए गए हैं एंड आपके सारे चक्रास को हील कर दिया गया है, ठीक है। So I am sending this healing to all of you. मैं आप सबकी तरफ ये हीलिंग भेज रही हूँ और मैं विश कर रही हूँ कि आप सबको uh, किसी भी तरह का कोई हेल्थ प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े और अगर आप किसी तरह का कोई हेल्थ इशू फेस कर रहे हो तो उसमें आपको हीलिंग मिले, ठीक है। I am sending some natural healing towards you. या डियर स्पिरिट्स, प्लीज़ मेरे जो भी कलेक्टिव्स हैं जो हेल्थ इश्यूज फेस कर रहे हैं उनके जीवन में, उनके हेल्थ में सुधार करिए, ठीक है। सो फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आप सबके साथ डाउनलोड शेयर करूं, मैं आप सबको thanks करना चाहूँगी। जिन लोगों ने मेरे लिए सुपर thanks भेजा है मैं उन सब के नेम्स यहाँ पे शाउट आउट करना चाहूँगी। इतना सारा प्यार, ठीक है, लिटरली प्यार की बरसात आप लोगों ने कर दी है और मैं आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा प्यार करती हूँ। एंड मैं चाहती हूँ आपके ये जो भाव हैं, जो उदारता है आपके मन में, ठीक है, ये उदारता आपके पास हंड्रेड मिलियन टाइम्स मल्टीप्लाई होकर आए और आपके जीवन में अपार धन वर्षा हो, ठीक है, आपके पास इतना धन हो जो कभी समाप्त ना हो, राइट। सो सबसे पहला नेम आ रहा है Hardik Panelia. Thank you once again Hardik, thanks a lot. Narayan Chhetri, thank you so much, thanks a lot. Bidita Suma Guha, thank you so much, thanks a lot Bidita. Arun Kumar Yadav, thank you once again Arun ji, thanks a lot. Sushma Kumari, thank you Sushma, thanks a lot. Bhavani Paul Chaudhary, thank you so much, thanks a lot. Fatima ji, thank you, thanks a lot Fatima ji. Okay, G Planger, thank you so much, thanks a lot. Narayan Chhetri once again, thank you, thanks a lot. Pooja Das, thank you so much Pooja, thanks a lot. Kalyan Sundarams, thank you, thanks a lot. Sanat Kundu, thank you, thanks a lot Sanat. Waseem Khan, thank you so much, thanks a lot. Vishwajeet Kshir Sagar, thank you so much, thanks a lot Vishwajeet, thank you once again.
Mohammad Isaq Sheikh, thank you so much, thanks a lot. Kalyan Sundarams, thank you so much, thanks a lot. Shirish Deshpande, thank you, thanks a lot. And आप सबके लिए मैं बहुत प्यारी विशेस भेज रही हूँ। अपार धन की ब्लेसिंग्स मैं आप सबकी तरफ भेज रही हूँ। आप सबके पास इतना धन होना चाहिए जो कभी समाप्त ना हो। Okay, so lots and lots of blessings to you, right. आपके जीवन से सारी समस्याओं का समाधान हो जाना चाहिए, आपके जीवन के सारे फाइनेंशियल इश्यूज सॉल्व हो जाने चाहिए, राइट। सो मैं ये वेल विशेज़ आप सबकी तरफ भेज रही हूँ। आते हैं आज के डाउनलोड पर। सो, आज का डाउनलोड मुझे कुछ इस तरह से आ रहा है कि आपकी लाइफ में हो सकता है किसी ने डिलेज क्रिएट करने की कोशिश करी, लेकिन एंजल्स ये बोल रहे हैं अब आ, आप पूरी तरह से अनस्टॉपेबल हैं, ठीक है। आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई चीज़ डिलेज क्रिएट नहीं कर सकती है। एंड uh, आप खुद अपनी लाइफ में डिलेज क्रिएट नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप खुद चाहो भी तो अपने आप को नहीं रोक सकते हो। आप अब सक्सेस की राह पर चल पड़े हो। मैं किसी ऐसे पर्सन की एनर्जी चैनलाइज कर रही हूँ जिसको अपना लाइफ पर्पस पता चल चुका है, ठीक है, और वो पर्सन अपने लाइफ पर्पस को फॉलो कर रहा है, राइट। सो आपके अराउंड हो सकता है बहुत सारे हेटर्स हों, ठीक है, आपको बहुत सारे लोग हेट करते हैं। You have whole lot of hater list, ठीक है, you have a long list of haters, और इनमें से अधिकतर लोग हो सकता है आपके क्लोज फैमिली मेम्बर्स हों या फिर आपके क्लोज फ्रेंड्स हों, ठीक है। So you have long hater list, लेकिन हेटर्स उन्हीं के होते हैं जिनके जीवन में सक्सेस निर्धारित कर दी गई होती है। जो अपने लाइफ पर्पस को फॉलो कर रहे होते हैं, हेटर्स उन्हीं के होते हैं, ठीक है। वीक लोगों के, कमज़ोर लोगों के हेटर्स नहीं हुआ करते, राइट। सो आपके पास हेटर्स की बहुत लंबी लिस्ट है, ओके। एंड uh, आपको बहुत सावधान रहना है फेक लव से, ठीक है। हो सकता है लोग आपको you know झूठा प्यार दिखाने की कोशिश करें, ओके। एंड uh, बहुत ही ऑब्सेसिवली uh, आपको you know प्यार जाहिर करने की कोशिश करें, तो ऐसे लोगों से आपको बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है, राइट। सो उनको ये ऑब्वियसली पता होना चाहिए कि आप बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव हैं, बहुत साइकिक हैं, तो आप आ, किसी की भी एनर्जी को बड़ी आसानी से सेंस कर लेते हैं। एंड नो मैटर कि आप uh, लोगों की एनर्जीज़ को तुरंत सेंस करके उनको you know एक बाउंड्री के बाहर रखते हैं। अगर वो आपके लिए हेल्दी नहीं है तो आप definitely you put them in their place, आप उनको उनकी जगह पर रखते हैं। You have to be aware of people faking love, ठीक है। झूठा प्यार आपसे जताने की कोशिश करें, ठीक है, मन में कुछ और हो उनके। एंड uh, हो सकता है वो आपको अपने लेवल पर खींचने की कोशिश करें, ठीक है। हो सकता है आपको ब्लैकमेल करने के लिए uh, किसी तरह से you know झूठे प्यार में फंसा कर किसी तरह से कोई ब्लैकमेल करना चाहे, तो ये चीज़ें हो सकता है आपके अराउंड लोग इस तरह से लोग हो सकता है आपको अप्रोच करने की कोशिश करें, तो आपको बहुत सावधान रहने की ज़रूरत है। एंड uh, आपकी प्रोग्रेस को रोकने के लिए ना जो एक जाल बुना गया था, ठीक है, एक मैश फॉर्म करी गई थी, एक बहुत गहरा बहुत घना जाल जो आपके अगेंस्ट बुना गया था ताकि आपको रोका जा सके, ठीक है, आपकी सक्सेस को किसी तरह से ब्लॉक किया जा सके, ठीक है। तो उस मैश से निकलने का जो एग्जिट है वो आपको पता चल चुका है। So nothing can stop you, आप अनस्टॉपेबल हैं, ठीक है, आपकी प्रोग्रेस अनस्टॉपेबल है। आपको बस सावधान रहना है। You know, जो लोग आपको लव बॉम्बिंग करते हैं, जो लोग एकदम से बहुत ज़्यादा आपके लिए प्यार जाहिर करें, बहुत ज़्यादा ओवर लविंग हो जाएं, ओवर केयरिंग हो जाएं, तो आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है, ठीक है। You have long list of haters और आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो चुका है, आपका हेटर्स से बहुत अच्छे से आमना सामना हो चुका है। पास्ट में आपने बहुत अपने एक्सपीरियंस से आपने सीखा है कि हर कोई you know सच्चे दिल का नहीं होता, हर कोई बहुत प्योर हार्ट कैरी नहीं करता है। आपके बारे में ये भी बात हो रही है कि आप बहुत ज़्यादा डिटर्मिन्ड हैं, ठीक है, अपने लक्ष्य को जिस जिस भी लक्ष्य को आप निर्धारित करते हैं या जो भी आप निर्णय लेते हैं उसमें आप कामयाब ज़रूर होते हैं, ठीक है। आप बहुत एकाग्रचित मन से उस कार्य में लगते हैं, ठीक है। आपको हो सकता है फॉर the timing कुछ समय के लिए अ, थोड़ा सा स्लो डाउन करा गया होगा, ठीक है। हो सकता है आपको अपनी लाइफ में कुछ स्लो डाउन फील हुआ हो कुछ सालों के लिए, लेकिन उसके बाद जब आपने खुद को, खुद की लिमिट्स को पुश किया, ठीक है, तो डेफिनेटली आपने देखा कि आपको पूरी कायनात मदद कर रही है आपको आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। पूरी स्पिरिट्स की, एंजल्स की पूरी फौज है, पूरी आर्मी है, ठीक है। God is by your side, ईश्वर आपके साथ है और वो आपको पुश कर रहे हैं, ठीक है। कंफर्मेशन, ठीक है, वो आपको पुश कर रहे हैं, वो आपके साथ हैं और आप उन्हीं के दिए हुए कार्य को पूरा कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई चीज़ आपको रोक सके, ठीक है। अब आप पूरी तरह से अनस्टॉपेबल हो चुके हो, अब आप रुकावटों से परे हो चुके हो, रुकावटों से बहुत ज़्यादा आगे निकल चुके हो। अगर आप खुद को भी रोकना चाहो तो भी आप नहीं रोक सकते हो, ठीक है। तो ये जो एक फोर्स आ रही है ना, तो आपकी ये जो सक्सेस की एक आंधी है, ठीक है, उसको आप भी नहीं रोक सकते हो, ठीक है, अगर आप चाहो तो भी नहीं, राइट। और जब आप ही नहीं रोक सकते हो उसको तो किसी और की क्या मजाल है, राइट। तो डाउनलोड कुछ इस तरह से है कि जो चैलेंजेस आपकी तरफ आ रहे थे, जो डिफ़िकल्ट टाइम आपका आया था, ठीक है, आपने उसको ओवरकम कर लिया है, ठीक है। और आपने डिलेज को ओवरकम किया है, ठीक है। डिलेज जो थे ना आपके लाइफ में, उनको टाटा बाय बाय कर दिया है एंड आप पूरी तरह से फोकस हो गए हैं। हो सकता है छोटी मोटी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही हो, ठीक है, हेल्थ वाइज। सो जो भी चैलेंजेस थे ना लाइफ में, वो आपने ओवरकम कर लिए हैं। एज फार एज आप अंदर से बहादुर हो, एज फार एज आप अंदर से करेजियस हो, ठीक है, you are courageous like lion, ठीक है, आपकी जो स्ट्रेंथ है ना वो अनबीटेबल है। आपकी जो स्ट्रेंथ है ना वो एक असाधारण चीज़ है, ठीक है। आपके अंदर जो स्ट्रेंथ है, जो पावर है, वो एक गॉडलीनेस कैरी करती है, ठीक है। You are very strong, आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं, बहुत करेजियस हैं, ठीक है। तो आपने रिसेंटली कोई चैलेंजेस ओवरकम करे हैं, ओके। Let's see आपके लिए क्या मैसेज आ रहे हैं, let's see कौन से और मैसेज है जो आप तक पहुंचना चाहते हैं। डियर स्पिरिट्स, मैसेजेस प्रोवाइड करिए प्लीज़। ओके, हम्म, ओके। हो सकता है आपका अपनी पार्टनर के साथ अभी फ़िलहाल कुछ लड़ाई झगड़ा चल रहा है, कुछ नाराज़गी गुस्सा चल रहा है, है ना, ऐसा कुछ यहाँ पे आ रहा है। कुछ मुझे चैनलाइज मैसेज आ रहा है कि आपका अभी अपने पार्टनर के साथ कुछ लड़ाई झगड़ा चल रहा है, है ना। You are really fed up of marriage. आपको हो सकता है मैरिज जो सिस्टम है ना, शादी वगैरह ये जो सिस्टम है, इस पर भी आपको कुछ you know आप प्रश्न खड़े करने लग गए हो। एग्जैक्टली यही बात मैं आपको बता रही हूँ कि आप फेडअप हो चुके हो, ठीक है। आपका विश्वास उठ चुका है ये you know commitment वगैरह से। रिपीटेड साइकिल है ना जो, आप इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो। एक बार ये ठीक हो जाता है, फिर से आपको वही चीज़ फेस करनी पड़ती है, तो ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। आपके फोकस में ये चीज़ अड़ंगा लगाती है, ठीक है। आपके फोकस में आप अपनी लाइफ पर फोकस नहीं कर पाते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग एनर्जी हो जाती है। सो, यहाँ पे आ रहा है fate, karma, something ending and something is beginning. या तो यस, हो सकता है ये आ, कुछ कर्मा, कुछ कार्मिक सिचुएशन है जो डेफिनेटली एंड हो रही है, ठीक है। कोई कार्मिक साइकिल है जो एंड हो रही है एंड uh, कुछ न्यू बिगनिंग्स आपकी लाइफ में आ रही हैं, ठीक है। हो सकता है कोई डिफिकल्ट सिचुएशन रही है आपके और आपके पार्टनर के बीच में, ठीक है, वो एंड हो रही है एंड uh, आपकी तरफ मैं डेफिनेटली कुछ कमिटमेंट आते हुए देख रही हूँ। हो सकता है आपके पार्टनर आपसे You know commitment आपको देना चाह रहे हैं। और मुझे लगता है आप अपने पार्टनर से इतना ज़्यादा निराश हो चुके हैं पास्ट में, ठीक है? हो सकता है आपके पार्टनर ने आपके लव को फॉर ग्रांटेड लिया, राइट? जिसकी वजह से अब आप uh, उन पे you know विश्वास कर पाने में आपको डिफ़िकल्टी हो रही है। अब आप बहुत ज़्यादा आपको टफ लग रहा है उन पर विश्वास कर पाना, लेकिन वो आपको रियल कमिटमेंट देना चाहते हैं, वो आपके ट्रू लव हैं। उनको पता है कि आपके सिवा उनको और कोई नहीं चाहिए, ठीक है? And you are one in million, I am listening, ठीक है? आप वन इन मिलियन है उनके लिए, राइट? सो वो आपको कमिट करना चाहते हैं, वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। Things are getting serious, yes. So आपके पार्टनर आपके लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हैं। एंड uh, मुझे सुनाई दे रहा है it's to late, ठीक है? सो आप अभी बिल्कुल भी uh, तैयार नहीं हो इस कमिटमेंट के लिए, ऑल्दो it's coming, ठीक है? आप डेफिनेटली uh, ये चीज़ें एक्सपेक्ट नहीं करते हो, आप पूरी तरह से अब इन चीज़ों से फ्री होना चाहते हो, राइट? आप या you believe in freedom now, ठीक है? अब आपको फ्री एक लाइफ चाहिए, या आप किसी भी तरह के कोई कमिटमेंट वगैरह में नहीं रहना चाहते हो, ऐसी मुझे एनर्जी आ रही है यहाँ पे। Let's see क्या मैसेज आ रहा है और लेट्स मेरे कलेक्टिव्स की एनर्जी बताइए प्लीज़, क्या एनर्जी है? ओके, डिस्टेंस, या हम्म आपने खुद को डिस्टेंस कर लिया है। बार बार जो you know differences होना, ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो चुका है आपके लिए, ठीक है? चीज़ों को वापस से एक्सेप्ट कर पाना, बहुत ज़्यादा निराश हुए हो आप पास्ट में, ऐसी कुछ एनर्जी आ रही है। Let's see, आपके और आपके पार्टनर के बीच में कुछ डिस्टेंस आया है, ठीक है? और ये जो रिपीटेड साइकिल है ना, ये किसी स्पेल की वजह से है, ठीक है? ये कोई स्पेल किया गया है आपको और आपके पार्टनर को अलग करने के लिए। You have been bewitched, yes. So किसी तरह का कोई स्पेल वर्क किया जाता है आपको और आपके पार्टनर को अलग करने के लिए, राइट? जिसकी वजह से आपके मन में अपने पार्टनर के लिए you know trust issues हो रहे हैं। हालांकि आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट uh, देना चाहते हैं, ठीक है, ट्रू कमिटमेंट है उनकी तरफ से, लेकिन आप उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपको एक मैश में you know बांध दिया गया था, एक जाल में बंद कर दिया गया था जिससे आप एग्जिट करने वाले हो, ठीक है। यही बात यहाँ पे डाउनलोड में आई है कि आप डेफिनेटली उस साइकिल को एंड करने वाले हो, ठीक है। वो साइकिल एंड हो रहा है एंड कुछ न्यू साइकिल स्टार्ट होता हुआ मुझे दिख रहा है, right. So you are unstoppable, आप अनस्टॉपेबल हैं, राइट? यस, ओके। सो देखते हैं और क्या मैसेज है आपके लिए। divine गाइडेंस ले लेते हैं।
देखते हैं और क्या मैसेज आ रहा है मेरे कलेक्टिव्स के लिए। क्या मैसेज है? ओके यस राइट हम्म क्या कुछ स्पेल वर्क किया गया है, ठीक है? कोई टोना टोटके, गंदी काली क्रियाएं वगैरह करी गई हैं जिसकी वजह से आपको आ, हम्म, आपको रूट चक्रा ब्लॉकेज फील हुआ, ठीक है, जिसकी वजह से आपको हेल्थ इश्यूज फेस करने पड़े। ओके, डेफिनेटली आपके you know आभा मंडल को डिस्टर्ब किया गया है। सो, ये जो भी नेगेटिव एनर्जी है मेरे कलेक्टिव्स के अराउंड, प्लीज़ ये बैकफायर होनी चाहिए। Please send it back to sender immediately. या hmm phases and cycle, phases and cycle. So ये एक साइकिल है, ठीक है, ये एक चक्रव्यूह का जाल है जिसमें आपको हमेशा के लिए फंसा कर रखने की कोशिश करी गई, लेकिन अब ये एंड हो रहा है, ठीक है। अब ये जो साइकिल है ना, ये फेज, ये एंडिंग की तरफ आगे बढ़ रहा है, ठीक है। There is a beginning within every ending. So ये एक इल्यूजन है आपके मन में, आपके मन में किसी तरह का कोई इल्यूजन क्रिएट होता है, कोई भ्रम की स्थिति उत्पन्न होती है, ठीक है, जो कि अब रिलीज होने वाली है, ठीक है। अब जैसे ही आप उसके बारे में जानेंगे वैसे ही आप उसको अपने से अलग कर देंगे, ठीक है, रिलीज कर देंगे। You know, ये जो एक इल्यूजन होता है ना, ये जो ब्लैक मैजिक वगैरह होता है, ये इल्यूजन होता है, ठीक है, ये फेड हो जाता है समय के साथ। और इसकी एक शर्त होती है जिसके ऊपर ये चीज़ करी जाती है ना, ये गंदी क्रियाएं, ठीक है, अगर उसको ये चीज़ पता चल जाए, ठीक है, जिस व्यक्ति के ऊपर ये चीज़ करी जाती है, अगर उस व्यक्ति को पता चल जाए तो ये वर्क नहीं करती है, ठीक है, ये नल वॉइड हो जाती है। तो आपको ये चीज़ें पता चल चुकी हैं एंड डेफिनेटली ये जो साइकिल है ये एंड हो चुका है, ठीक है, इसकी एंडिंग निश्चित हो चुकी है, ठीक है, आप इसकी एंडिंग की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। Divine alchemy, move beyond current challenges. आपने चैलेंजेस को ओवरकम करा है, यस, जो भी चैलेंजेस आपने फेस किए हैं, जो डिलेज आपने फेस किए हैं लाइफ में, ठीक है, आप उन चैलेंजेस को ओवरकम कर चुके हो। एंड uh, अगर आपने अभी तक उन चैलेंजेस को ओवरकम नहीं किया है तो नियर फ्यूचर में आप उन चैलेंजेस को ओवरकम करने वाले हो, ठीक है। Focus on what you desire, yes, so जो चीज़ें आप डिज़ायर करते हो आप उस पर फोकस करो। अगर आप एक happy life, happy married life imagine करते हो, डिज़ायर करते हो, तो आप उसके बारे में फोकस करो, ठीक है। आप उसी चीज़ को हासिल करोगे जो आप, जिस चीज़ पर आप फोकस करते हो, ठीक है। अपनी समस्याओं पर फोकस मत करिए कि मेरे साथ ये हो गया, मेरे साथ वो हो गया, ठीक है। आपके पार्टनर आपके लिए अच्छा फील करते हैं, आप और आपके पार्टनर खुश हैं, मैं और मेरे पार्टनर हमेशा के लिए हम दोनों खुश हैं, हमारी एक अच्छी हैप्पी मैरिड लाइफ है, ठीक है, हमारा जो कमिटमेंट है एक दूसरे के लिए वो एक ट्रू कमिटमेंट है, ठीक है, हम दोनों के कमिटमेंट के बीच में और कोई नहीं आ सकता, राइट। इस तरह से आप अफर्मेशंस कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो और ये चीज़ें डेफिनेटली आपके लिए मैनिफेस्ट होंगी, ठीक है। सो मैं आप सबकी तरफ ये पॉजिटिव एनर्जी भेज रही हूँ। या सो ये जो भी चैलेंजेस हैं ये आपकी लाइफ से आउट होने चाहिए और पॉजिटिव चीज़ें आपके लिए मैनिफेस्ट होनी चाहिए, राइट। सो विषम परिस्थिति को अपने फेवर में बदलना, कठिन परिस्थिति को अपने फेवर में बदलना, ये आपको अच्छे से आता है, ठीक है। या express your driving passion, express your driving passion, sensual and sexual powers are increased. Yes, so मैं देख रही हूँ कि आपका जो सेक्रल चक्रा है, ठीक है, वो अनब्लॉक हो रहा है, ओके। सो जो आपका रूट चक्रा है वो अनब्लॉक हो रहा है एंड आपके अंदर का जो एक सेंशुअल साइड है वो निकल कर बाहर आ रहा है, ठीक है। आप, आप अपने पार्टनर के साथ अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। एंड या बहुत ज़्यादा रोमांटिक कनेक्शन मैं आप दोनों के बीच में बनता हुआ देख रही हूँ, या कंफर्मेशन सुनिए, ठीक है। सो चीज़ें डेफिनेटली ओवरकम होने वाली है। हो सकता है अभी की सिचुएशन देखकर आपको ऐसा कुछ फील नहीं हो रहा है, लेकिन अपकमिंग फ्यूचर में डेफिनेटली चीज़ें आपके फेवर में आने वाली हैं, राइट। सो देखते हैं टैरोज आपके लिए क्या बता रहे हैं। Let's see the angels, okay, या you are working hard, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड है, राइट। आप अपने लाइफ पर्पस को फॉलो कर रहे हैं, वेरी हार्ड वर्किंग, बहुत फोकस्ड हैं। आप जिस भी चीज़ पर अपना माइंड you know set कर देते हैं, आप जिस भी चीज़ पर अपना माइंड सेट करते हैं वो चीज़ आप हासिल करते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, बहुत हार्ड वर्किंग है। आप अपने वर्क पर ध्यान दे रहे हैं, वर्क पर फोकस कर रहे हैं, या बहुत एम्बिशियस हैं आप। राइट। आपने इमोशन से डिस्टेंस कर लिया है, you know repeated cycle जो है ना आपकी लाइफ में, हम्म, या हम्म या आपकी लाइफ में डिफ़िकल्टीज क्रिएट करने की कोशिश करी गई है। यहाँ पे लव स्पेल का कार्ड आया था, ठीक है, स्पेल वर्क्स की बात हो रही थी, तो डेफिनेटली आपके जीवन में you know difficulties create करने की कोशिश करी गई है, लेकिन ऐसे लोगों को डेफिनेटली you know सज़ा दी जाएगी। जजमेंट आ रहा है उन लोगों के लिए, ईश्वर जजमेंट सुना रहे हैं, ठीक है, ऐसे दुष्ट लोगों के लिए जिन्होंने या सो इस टाइप के लोगों को डेफिनेटली आपकी लाइफ से ब्लॉक किया गया है, आउट किया गया है, राइट। सो जजमेंट आ रहा है, आपके फेवर में ये जजमेंट है और आपके एनिमीज के अगेंस्ट ये जजमेंट सुनाया गया है, ओके। हम्म डेफिनेटली डेफिनेटली आपके अगेंस्ट प्लानिंग प्लॉटिंग करी गई है, ठीक है। आपकी लाइफ में उदासीनता लाने की कोशिश करना, ठीक है, प्लान प्लॉट करना, you have long haters list, तो आपकी हेटर लिस्ट बहुत लंबी है, ठीक है। सो बी वेयर कि कौन आपके अगेंस्ट चीज़ें प्लान प्लॉट करता है, कौन इस तरह की स्ट्रैटेजीज करता है, कौन इस तरह के टोने टोटके करता रहता है, ठीक है। सो आपको बहुत सावधान रहना है। लोग आपसे कम्पीट कर रहे हैं, लोग आपसे कंपटीशन कर रहे हैं और मुझे दिख रहा है हो सकता है आपके you know हम्म आपके फैमिली में ही ये लोग हैं जो आपसे कंपटीशन का भाव रखते हैं, ठीक है। ये कोई आपके फैमिली के ही लोग हैं जिनके मन में आपके प्रति कोई कंपटीशन वाला भाव है या, लेकिन उनको ये चीज़ पता है कि ईश्वर आपका साथ दे रहे हैं और आप अपना लाइफ पर्पस फॉलो कर रहे हो। ये बात उन लोगों से छिपी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ भी आ रही है। मैं आपको राशियाँ बता देती हूँ यहाँ पे कौन कौन सी राशियाँ आ रही हैं। वृष राशि बहुत स्ट्रांग है, यहाँ पे वृष राशि आई है, ठीक है। तुला राशि है यहाँ, हम्म कुंभ राशि है, राइट, कन्या राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, राइट, मकर राशि भी है यहाँ, वृष राशि है, या सो ये कुछ राशियां हैं यहाँ पे। कोई तो ऐसा व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा कंपटीशन फील करता है आपसे, ठीक है। ये आपके क्लोज फ्रेंड्स भी हो सकते हैं और क्लोज फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। सो आपको मैंने स्टार्टिंग में भी डाउनलोड में बताया कि आपको क्लोज फैमिली या क्लोज फ्रेंड्स से बहुत सावधान रहना है, ठीक है। जो आपसे मीठी मीठी बातें करें, आपकी बहुत ज़्यादा you know आपके ऊपर प्यार की बरसात करें, लेकिन वो पीठ पीछे आपके बारे में बहुत ज़्यादा गलत बातें करते हैं और चीज़ें प्लान प्लॉट करते हैं, ठीक है, ताकि आपके जीवन में दिक्कतें बनी रहें, राइट। सो इस तरह के लोग आपके जीवन में हैं, लेकिन आपकी लाइफ डेफिनेटली बैलेंस में आने वाली है। हम्म सो यहाँ पे ये चीज़ आ रही है कि इन लोगों के लिए जजमेंट आ रहा है, ठीक है। ईश्वर डेफिनेटली इन लोगों को बहुत ज़्यादा कड़ी सज़ा देने वाले हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जजमेंट आ रहा है यहाँ। टेन टेन की एनर्जी है, ओके।
या सो बीस तारीख ट्वेंटियथ मैं सुन रही हूँ। Let's see I am more attracted to these sign वाले कार्ड्स let's see क्या साइन आता है आपके लिए। क्या साइन आ रहा है? Okay hmm okay hmm butterfly transformation बदलाव। बदलाव होने वाला है। हो सकता है आपको अपने घर के आसपास कुछ बटरफ्लाई वगैरह दिख रही हो, ठीक है? रिसेंटली आपको कुछ बटरफ्लाईज वगैरह दिखी हो तो ये बहुत बड़े चेंजेस की बात कर रहा है ये कार्ड, ठीक है? बहुत मेजर चेंजेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं। हो सकता है ट्वेंटी सेकेंड आपका बर्थडे होता हो, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, आपके लिए स्पेसिफिक है। लाइफ पाथ नंबर फोर हो सकता है आपका, लाइफ पाथ नंबर फाइव हो सकता है, लाइफ पाथ नंबर नाइन आपका हो सकता है, थर्टी सिक्स आपकी एज हो सकती है, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी टू आपकी एज हो सकती है, ठीक है। या फेदर्स, मैसेजेस, आपको you know आपके स्पिरिट्स आपसे कांटेक्ट कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है आप uh, बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव हैं, अपनी साइकिक एबिलिटीज़ के साथ अलाइंड हैं, ठीक है। तो फेदर्स अगर आपको दिख रहे हैं कहीं पर भी अपने घर के आसपास, वाइट फेदर्स या किसी भी तरह के कोई फेदर्स, ठीक है, सो डेफिनेटली आपके स्पिरिट गाइड्स आपके आसपास रहते हैं और वो आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है, वो आपको कुछ साइंस दे रहे हैं, राइट। जुलाई मंथ आपके लिए स्पेसिफिक हो सकता है, ठीक है। Sixth of July I am listening, fifth of September, fourth of September, sixth of September, right, twenty third July या ninth of July, ninth of April I am listening, या सो रेनबो, यस। सो आपकी लाइफ में डेफिनेटली ब्लेसिंग्स आ रही हैं। अगर आपको कहीं पर भी रेनबो दिख रहे हैं तो मतलब आपकी परिस्थिति में बदलाव होने वाला है, ठीक है। जो चैलेंजेस हैं वो ओवर हो रहे हैं और उन चैलेंजेस को ईश्वर ने ब्लेसिंग्स में बदल दिया है, ठीक है। जो चैलेंजेस ये लोग आपकी तरफ भेजने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ये आपके क्लोज फ्रेंड्स या क्लोज फैमिली मेम्बर्स हो सकते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा कंपटीशन फील करते हैं आपसे, ठीक है। बहुत बेसिकली इनका जो कंपटीशन है ना, इनको लग रहा है कि कंपटीशन आपके साथ है, लेकिन आपके साथ कंपटीशन नहीं है, इनका कंपटीशन सीधा सीधा ईश्वर के साथ है, ठीक है। इनको पता ही नहीं है ये चीज़, कितने नादान लोग हैं ये, ठीक है। इनको पता नहीं है कि इनका जो कंपटीशन है वो सीधा ईश्वर से है, क्योंकि ईश्वर ने ही आपको आपका लाइफ पर्पस सौंपा है, या तो आपके जीवन में डेफिनेटली ब्लेसिंग्स आ रही हैं, बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपकी तरफ ईश्वर भेज रहे हैं, ठीक है। जितने भी चैलेंजेस आपकी तरफ भेजे गए हैं उन सारे चैलेंजेस को ब्लेसिंग्स में परिवर्तित किया जा रहा है, ठीक है, आशीर्वाद के रूप में परिवर्तित किया जा रहा है।
यस, सो जो चैलेंजेस हैं वो डेफिनेटली uh, ओवर होने वाले हैं। यहाँ पे ये मैसेज आ रहा है, power line of energy. Yes, so मैंने अपने पास्ट वीडियोस में कई बार बोला है कि हो सकता है मैसेज आपके साथ रेजोनेट ना करे, लेकिन आज डेफिनेटली ये चीज़ कंफर्म है कि ये जो कोई ये मैसेज देख रहा है, जो जिस किसी के पास ये वीडियो पहुंचा है, ठीक है, आप आपके अंदर दिव्य ऊर्जा का प्रवाह है, ठीक है, बहुत ही पावरफुल एनर्जी आपके अंदर दौड़ती है, लेकिन उस ऊर्जा का प्रयोग आप कैसे कर रहे हो, ठीक है, उसी के आधार पर आपकी लाइफ निर्धारित होगी, उसी के आधार पर आपका फ्यूचर निर्धारित होगा। आपका फ्यूचर ब्राइट होगा या डार्क, ठीक है, ये आप डिसाइड करोगे, ठीक है, आप किस तरह से अपने अंदर दौड़ रही एनर्जी का उपयोग करते हो, राइट। सो अगर आप अपने अंदर दौड़ रही एनर्जी का उपयोग गलत तरह से करोगे तो डेफिनेटली आपके जीवन में शॉर्ट सर्किट होगा और अंधेरा छा जाएगा। लेकिन अगर आप अपने दिव्य ऊर्जा का प्रयोग सही तरह से करोगे तो आपके घर में रोशनी होगी, उजाला ही उजाला, प्रकाश ही प्रकाश हो जाएगा, ठीक है। सो ये आप पर निर्धारित करता है या, लेकिन आपको इस चीज़ से अवेयर कराया जा रहा है कि आपके अंदर डेफिनेटली कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल एनर्जी रिसाइड करती है, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा पावरफुल एनर्जी कैरी करते हैं, लेकिन आप उस पावरफुल एनर्जी का दुरुपयोग कर रहे हो तो वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, राइट। ये चीज़ आपको बताई जा रही है। मून या इमोशंस, आप अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करने से रुक रहे हो, अपने इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो आपको अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना है, ठीक है। You have to be more expressing. अपने इमोशंस को जाहिर करिए, अपनी भावनाओं को व्यक्त करिए, ठीक है। अपनी भावनाओं को आप रोक रहे हो, राइट। तो अपनी भावनाओं को रोकने से यही होता है कि आप चीज़ों को अनसेड छोड़ते हो और उसके चलते आप कई बार गलत एक्शंस भी लेना शुरू कर देते हो, ठीक है। कुछ ऐसी चीज़ें करने लग जाते हो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो सकती हैं, ओके। मैं आज बहुत सारे कार्ड, मैं आज सारे कार्ड्स की तरफ अट्रैक्टेड हूँ। सो let's see आपके लिए क्या-क्या मैसेज आ रहे हैं। मैं आपके लिए बहुत सारे मैसेजेस लेना चाह रही हूँ आज। या I want to take lots and lots of messages for you. और क्या मैसेज प्रोवाइड करना चाह रहे हैं आप? या wow, beautiful angels, yes, Angels are protecting you, ठीक है। नंबर टू आपके लिए स्पेसिफिक हो सकता है, फेब्रवरी मंथ में आपका बर्थडे हो सकता है, हो सकता है सेकेंड फेब्रवरी आपका बर्थडे होता हो या सेकेंड के किसी भी मंथ को आपका बर्थडे होता होगा, right. Your angels are guiding and protecting you on your spiritual journey. Yes, so आपको एंजल्स का प्रोटेक्शन मिला हुआ है और वो आपको गाइड कर रहे हैं कैसे आपको जीवन में आगे बढ़ना है, कैसे आपको अपनी एनर्जी का उपयोग करना है पॉजिटिव वे में, ताकि आपके जीवन में प्रकाश ही प्रकाश छा जाए, ठीक है। आप देख रहे हैं कैसे इस एंजल के आसपास पूरा you know Divya प्रकाश है, right. So yes, angels are guiding you, protecting you. Angels आपको गाइड कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं। अबंडेंस, या I am telling you, challenges आप ओवरकम कर चुके हैं, ठीक है। आप उस जाल से एग्जिट कर चुके हैं। हो सकता है आपको रिसेंटली अपने फेस पर एक ग्लो अप दिखे, हो सकता है लोग आपको बोल रहे हों कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही है, आपके हेयर बहुत ज़्यादा ग्लो कर रहे हैं, ठीक है। ओवरऑल आप पूरा ग्लो कर रहे हैं, अपने you know career में भी आप ग्लो कर रहे हैं। या सो ओवरऑल आप एक ग्लो अप से गुजर रहे हैं, ठीक है। आपकी लाइफ में एक ग्लो अप आया हुआ है। सो अबंडेंस भी आ रहा है आपकी तरफ, क्योंकि जजमेंट आया है, ईश्वर का जजमेंट आया है। जिन लोगों ने आपके अगेंस्ट रुकावटें वगैरह क्रिएट करने की कोशिश करी थी, आपको रोकने की कोशिश करी थी, बेसिकली उन्होंने आपको रोकने की कोशिश नहीं करी थी, ईश्वर को रोकने की कोशिश करी थी। जिस प्रोजेक्ट को स्वयं ईश्वर ने आपको सौंपा है, आप ईश्वर के प्रोजेक्ट्स पर वर्क कर रहे हो, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हो एंड ईश्वर ने आपको चुना है किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल पर्सन हो आप, ठीक है। सो बेसिकली आपके प्रोजेक्ट में रुकावटें क्रिएट करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं वो लोग, वो लोग ईश्वर के प्रोजेक्ट्स में रुकावटें क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं जो संभव ही नहीं है, इम्पॉसिबल है ये, ठीक है। This is impossible, okay, and आप अनस्टॉपेबल हो, ओके। सो आप खुद चाहो तो भी आप नहीं रुक सकते हो। आपको हायर कर लिया गया है, आपको ईश्वर ने आपको एक कार्य सौंपा है, ठीक है। आप ईश्वर के एम्प्लॉय हैं, राइट। सो अबंडेंस आ रही है आपकी तरफ। Lucky times are ahead of you, along with good news, success and prosperity is coming. अपार धन आपकी तरफ आ रहा है, सक्सेस आ रही है, मेजर सक्सेस, बिग सक्सेस, ठीक है। लॉन्ग लिस्ट ऑफ सक्सेस, लंबी चौड़ी लिस्ट आपके सक्सेस की बनने वाली है एंड उतनी ही लंबी आपके हेटर्स की लिस्ट है, क्योंकि आप प्रोग्रेस कर रहे हैं, आप प्रोग्रेसिव हैं। कमज़ोर लोगों के हेटर्स नहीं होते, ठीक है, बहादुरों के हेटर्स होते हैं, बहुत सक्सेसफुल लोगों के हेटर्स होते हैं, right. So lucky times are ahead, good news आने वाली है आपकी तरफ, शुभ समाचार आपकी तरफ आ रहा है। लाइफ पाथ नंबर वन हो सकता है आपका, हो सकता है जनवरी मंथ में आपका बर्थडे होता हो, फर्स्ट जनवरी या किसी भी मंथ की फर्स्ट को आपका बर्थडे होता हो। Seventeen January I am listening, twenty ninth January I am listening, right. Love surrounds all your connections, move forward positively in all areas of your life. या सो हर क्षेत्र से आपको प्रेम मिलने वाला है, हर रिश्ते से आपको प्यार मिलेगा, ठीक है। जितना आपको दुख दिया गया है वो चीज़ अब आपको रिटर्न करी जाएगी, ठीक है। आपको जितना आपको लैक ऑफ लव फील हुआ है रिश्तों से, ठीक है, उतनी ही मात्रा में आपको प्यार मिलेगा, ठीक है। हो सकता है आपको, हो सकता है आपके, आपको लोग बहुत ज़्यादा चाहें, ठीक है, आप बहुत लोकप्रिय हो जाओ, ठीक है, लोगों में बहुत ज़्यादा आप, अ, प्रिय हो जाओ, राइट। पब्लिक में आपको बहुत सारा प्यार मिले, आपसे लोग बहुत ज़्यादा प्यार करें, राइट। जो प्यार आपसे छीना गया, ठीक है, जो लैक ऑफ लव आपको फील कराया गया, वो प्यार आपकी तरफ वापस आ रहा है, ठीक है। हर रिलेशनशिप से आपको प्यार मिलने वाला है। या तो कमिटमेंट आपके पार्टनर आपको देना चाह रहे हैं, उनके कमिटमेंट को एक्सेप्ट करिए, ठीक है। वो आपको लव ऑफर करना चाह रहे हैं, सच्चा प्यार आपसे करते हैं, तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करिए। या हो सकता है उन्होंने पास्ट में आपको बहुत हर्ट किया, लेकिन उनको अब माफ़ कर दीजिए, राइट। नंबर ट्वेंटी नाइन आपके लिए स्पेसिफिक हो सकता है। Life path number two definitely यहाँ पे बहुत कंफर्म आया है, ठीक है, बहुत स्ट्रांगली आया है। अ, या सेकेंड सितंबर आपका बर्थडे हो सकता है, फर्स्ट सितंबर हो सकता है आपका बर्थडे हो, एट्थ ऑफ सितंबर आपका बर्थडे होता होगा, ठीक है। Twenty ninth of November also I am listening, ठीक है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त या सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त, फर्स्ट अगस्त, या तो ये कुछ डेट्स आ रही हैं, ठीक है। Hard times are over, look forward to an abundance of happiness, enthusiasm and positivity. Yes, so आपके जीवन में जो चैलेंजेस थे ना, वो ओवर होते हैं, ठीक है। आपने सक्सेसफुली उनको ओवरकम किया है। ये एक साइकिल है, ठीक है, ये जीवन एक चक्र है, है ना। तो डेफिनेटली, uh, मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग डाउनलोड आ रहा है, मुझे आप सबके साथ शेयर करना है ये, ठीक है। जीवन, अ, से रिलेटेड एक, अ, बहुत स्ट्रॉन्ग डाउनलोड है, लेकिन आप स्टार हैं, ठीक है, you have star qualities. आप डेफिनेटली ईश्वर का अंश हैं, ठीक। जब शिव और शक्ति का आपस में मिलन हुआ तो बहुत सारे पावरफुल अंश, अ, जनरेट हुए थे, ठीक है, और उन्हीं में से एक अंश आप हो, राइट। सो डेफिनेटली आप एक बहुत पावरफुल, अ, बीइंग हो एंड आपके अंदर डेफिनेटली बहुत पावरफुल एनर्जी रिसाइड करती है। मेक श्योर कि आप उस एनर्जी का सही उपयोग करो, ठीक है, नहीं तो, अ, वो नुकसानदायक भी हो सकती है आपके लिए, राइट। ये बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है किसी के लिए, ओके। एंड, uh, ये जो जीवन है ना, ये एक चक्र है, ये साइकिल है, राइट। सो इस चक्र में, अ, रिपीटेड चीज़ें आती रहती हैं, you know repeat होती रहती हैं, ये कर्मों का चक्र है। लेकिन यहाँ पे मुझे एक स्ट्रॉन्ग चैनलाइज मैसेज आया है, डाउनलोड आया है। बेसिकली उस चैलेंज को हम किस तरह से उससे डील करते हैं, किस तरह से हम उसका सामना करते हैं, उसके आधार पर हम आगे बढ़ते हैं। ओके, सो ये जीवन ही अपने आप में एक कर्मों का चक्र है, राइट। और किसी व्यक्ति ने आपके जीवन में you know गलत तरह से, नेगेटिव तरह से आपके अगेंस्ट कुछ जाल वगैरह बनाया ताकि आपको रोका जा सके, आपकी प्रोग्रेस को रोका जा सके, तो आप उससे एग्जिट कर रहे हो, ठीक है, उससे आप बाहर निकल चुके हो, राइट। और उससे बाहर निकलने में स्वयं ईश्वर ने आपकी सहायता करी है, ओके। एंड आपके जो हेटर्स और एनिमीज़ हैं ना, उनका बस नहीं चल सकता कि वो आपको uh, आगे बढ़ने से रोक सकें, ठीक है, आपकी सक्सेस को कहीं से भी हैम्पर कर सकें, राइट। सो ये चीज़ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रही है, आप खुद अपनी सक्सेस को नहीं रोक सकते हो। <laughs> सो माई डाउनलोड्स, या let's see मेरे downloads, okay so let's see spirits के क्या डाउनलोड्स आ रहे हैं। टू ऑफ देम आए, सेक्रल चक्रा ब्लॉक या आपका सेक्रल चक्रा ब्लॉक किया गया था, लेकिन अब आपका सेक्रल चक्रा अनब्लॉक हो चुका है, ठीक है। अगर आपका सेक्रल चक्रा अभी तक अनब्लॉक नहीं हुआ है तो I am sending some healing, या आपका सेक्रल चक्रा अनब्लॉक हो जाएगा, राइट। हो सकता है आपको कुछ सर्कुलेटरी सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हो रहा हो, राइट। सोशल इंटरेक्शंस में आपको प्रॉब्लम हो रही हो, राइट। हम्म क्रिएटिविटी आपकी ब्लॉक करने की कोशिश करी गई थी। क्रिएटिव चाइल्ड हैं आप ईश्वर के, सी आपके सेक्रल चक्र को अनब्लॉक कर दिया गया है। हम्म आपको अपने सेक्रल चक्र को हील करने के लिए, या आप क्रिएटिव चाइल्ड हैं ईश्वर के, ठीक है। आपका कुछ लाइफ पर्पस है जो आप फॉलो कर रहे हो, ठीक है, और वो लाइफ पर्पस आपको स्वयं ईश्वर ने सौंपा है। तो अपने सेक्रल चक्र को हील करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑरेंज कलर पहनिए, राइट। क्रशिंग ऑन you, या सो किसी को आप पर क्रश हो रहा है, somebody is crushing on you, किसी को आप पर बहुत ज़्यादा क्रश फील हो रहा है, ऐसा कुछ मैसेज आ रहा है यहाँ। Let's see this one, okay, you are incarnation of God, okay I told you, बहुत ज़्यादा पावरफुल एनर्जी है आपकी, बहुत ज़्यादा पावरफुल, ठीक है। आप उस एनर्जी को सही दिशा में लगाइए। तो आपको यही मैसेज दिया जा रहा है कि आपको अपनी एनर्जी को you know सही दिशा में लगाना है, right. Power house of energy, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा पावरफुल एनर्जी कैरी कर रहे हो and you have to be very much aware कि आप अपनी एनर्जी को किस दिशा में लगा रहे हो, ठीक है। आप उस एनर्जी को पॉजिटिव वे में ही यूज़ करिए।
ये आपको बोला जा रहा है। कुकिंग फूड, कोई खाना कुक कर रहा है, ऐसा मैसेज आया है यहाँ पे। Okay, this is the year of your success. I told you this is the year of your success. Nothing can stop you, you are unstoppable. ठीक है, even you can't stop yourself. Even आप स्वयं को भी, आप खुद भी नहीं रोक सकते हो अपनी सक्सेस को। I am crazy about you. या सो कोई you know crazy है आपके लिए, कोई दीवाना है आपके लिए, कोई क्रेजी वे में आपको प्यार करता है। लव ब्लॉक स्पेल बैकफायर, या आपकी तरफ you know प्यार को आने से रोका गया था, ठीक है, तो लव स्पेल्स किए गए थे, ये कंफर्मेशन है। वहाँ पे भी आ, या हमें यहाँ पे भी लव स्पेल्स का कार्ड आया था, या यहाँ पे भी लव स्पेल्स का कार्ड आया था। सो डेफिनेटली जो लव स्पेल है वो बैकफायर हुआ है, ठीक है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में प्रेम को रोकने की कोशिश करी गई थी, जो बैकफायर हुआ है। जिस किसी ने भी ऐसा कुछ करने की कोशिश करी है उनके जीवन में ही ये चीज़ बैकफायर हुई है, ठीक है, और उस पर्सन को ही इन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। ये उसके अपने गंदे कर्मा हैं जो उसने अपने लिए जनरेट किए हैं। I am scared you will reject me. या सो कोई डरता है कि आप उनको रिजेक्ट कर दोगे। सो, uh, किसी को डर लगता है आपसे अपने मन की बात जाहिर करने में, ओके। हो सकता है कोई ऐसा पर्सन है जो रिजेक्शन को हैंडल नहीं कर पाता है, ठीक है, वो ना सुनना उनको पसंद नहीं है, ऐसा कोई पर्सन जिसको ना सुनना पसंद नहीं है। सो, आप बहुत ज़्यादा उसूलों वाले व्यक्ति हैं, ये भी उनको पता है, ठीक है। Now they want fix things with you, इसलिए वो आपको अप्रोच नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो आपके साथ हो सकता है कोई फिक्स करना चाहता है, ठीक है, आपके साथ सब कुछ ठीक करना चाहता है कोई, तो आपको रोका जा रहा है, डोंट. सो आपको रोका जा रहा है स्पिरिट्स की तरफ से। I am seeking revenge, या सो कोई बदला ले रहा है, किसी तरह का कोई बदला वगैरह ले रहा है, ठीक है, आपके ऊपर लव स्पेल्स वगैरह करके, आपके प्यार में ब्लॉकेजेस क्रिएट करके, ठीक है, कोई बदला लेना चाहता है आपको, आपके प्यार से दूर करके कोई किसी तरह का कोई बदला ले रहा है। सो ये बदला वगैरह, ये जो कुछ भी है, ये जो ईवल स्पेल्स हैं, ये बैकफायर होंगे मेरे कलेक्टिव्स की लाइफ से। Send back to sender immediately. उनके इंटेंशंस उनके ऊपर ही लागू होने चाहिए। Things are not going good in your life. Yes, अभी फ़िलहाल आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें you know उथल पुथल मची हुई हैं, बहुत डिफ़िकल्टीज हैं, बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन चल रही है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में बहुत दिक्कतें वगैरह हो रही हैं, ठीक है, आप लोग में आपस में कंपेटिबिलिटी नहीं हो पा रही है।
या कुछ डिफरेंसेस हो रहे हों, अचानक से दोनों में आपस में बहुत ज़्यादा वैचारिक मतभेद हो रहा है। स्पिरिचुअल अटैक्स स्पिरिचुअल अटैक्स किए जा रहे हैं, ठीक है? स्पिरिट्स का सहारा लेके you know गंदी क्रियाएँ करके आपके ऊपर अटैक्स किए जा रहे हैं तो ये सारे अटैक्स बैकफायर होने चाहिए। Send it back to sender immediately yes मेरे कलेक्टिव्स के जीवन से सारे स्पिरिचुअल अटैक्स आउट हो जाने चाहिए, ठीक है? Please send it back to sender immediately yes send it back to sender immediately मैं बहुत ज़्यादा एंगर सेंस कर रही हूँ। ये जो भी व्यक्ति है जो आपकी तरफ़ इस तरह के ईवल स्पेल्स भेजता है, ये पर्सन बहुत ज़्यादा रो रहा है, बहुत एजिटेटेड है, बहुत परेशान है, ठीक है? आपको बहुत ज़्यादा परेशान करने की कई प्रयास कर चुका है ये व्यक्ति। Enemies are scared of your power enemies डरते हैं आपकी शक्ति से। सो, आप इनकारनेशन है गॉड का ईश्वर का इनकारनेशन है उनका ईश्वर का पुनर्जन्म है आप ठीक है? साक्षात ईश्वर का अंश है। हम्म तो डरना भी चाहिए। All your money blockages are being removed yes आपके जीवन से सारे मनी ब्लॉकेजेस को रिमूव कर दिया गया है ठीक है? मैं देख रही हूँ आपका जो आभा मंडल है वो पूरी तरह से क्लेंज हो चुका है। ठीक है? स्वयं ईश्वर ने आपके आभा मंडल की क्लीनिंग करी है, क्लेंजिंग करी है, ओके? सो मनी ब्लॉकेजेस अगर थे, किसी भी तरह का कोई धन से रिलेटेड आप समस्याएँ झेल रहे थे तो उन सारी समस्याओं का समाधान कर दिया गया है। या वीआईपी यस आप वीआईपी हैं, ईश्वर के लिए आप बहुत इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है? आपकी कोई कीमत नहीं है, आप बहुत ज़्यादा कीमती हैं, आपकी कोई कीमत नहीं है। I made a wrong choice आपको कोई ये बताना चाहता है कि उन्होंने आ, कुछ गलत चॉइस करी ठीक है उन्होंने गलत निर्णय लिया हो सकता है। आपके जीवन में ब्लॉकेजेस क्रिएट करने से हो सकता है उनको आ, कुछ कर्मा फेस करना पड़ा हो जिसकी वजह से उनको ऐसा लग रहा है कि उन्होंने डेफिनेटली कुछ गलत निर्णय लिया राइट you are royal आप रॉयल हैं रॉयल्टी हैं राइट आप डेफिनेटली रॉयल हैं और आप, हो सकता है आप बचपन से ही आपको रॉयल चीज़ें पसंद हैं, ठीक है? आपके टेस्ट में वो चीज़ झलकती है, हर तरह की आ, या हर प्रकार की रॉयल चीज़ आपको बहुत अट्रैक्ट करती है। You faced major financial issues in past but now you are wealthy okay yes आपकी वेल्थ को टारगेट किया गया, आपके धन को टारगेट किया गया, ठीक है? आपके धन में आ, कुछ ब्लॉकेजेस लाने की कोशिश करी गई लेकिन वो सब कुछ बैकफायर हुआ है। आपके जीवन में सारी धन से रिलेटेड समस्याओं को पूरी तरह से दूर कर, आपके जीवन से सारी धन से रिलेटेड समस्याओं को दूर कर दिया जाए, ठीक है? सारी समस्याओं को दूर कर दिया जाए, ओके? और आपके हेटर्स और एनिमीज़ को, जिन्होंने आपके जीवन में ब्लॉकेजेस क्रिएट करे, उनको ये समस्याएँ डेफिनेटली फेस करनी पड़े, ताकि वो आगे चल के गंदे कर्म करने से डरें, ओके? आशीर्वाद की वर्षा, या आपके ऊपर आशीर्वाद की वर्षा हो रही है। यस, रेनबो का कार्ड आया है तो ब्लेसिंग्स आर कमिंग, ठीक है? आशीर्वाद आपकी तरफ आ रहे हैं। आपके जीवन में जो ब्लॉकेजेस क्रिएट करे गए, जो परेशानियां क्रिएट करी गई, ठीक है, वो अब आशीर्वाद के रूप में बदल दिया गया है, ठीक है, उनको पॉजिटिव कर दिया गया है सारे चैलेंजेस को। Okay, this one, I defend you behind your back. So कोई आपकी तरफ से लड़ता है किसी से, ठीक है, कोई आपकी तरफदारी करता है, कोई आपको बहुत ज़्यादा प्यार करता है, बहुत पसंद करता है, या ओके, हम्म, वो आपको बताना चाहते हैं कि वो आपको डिफेंड करते हैं आपके पीठ पीछे, या हो सकता है ईश्वर आपको ये चीज़ बताना चाहते हैं कि वो आपको डिफेंड करते हैं, ठीक है। It's haters karma season, yes, haters को कर्मा फेस करना पड़ेगा, ठीक है। आपके जो हेटर्स हैं जिन्होंने आपके साथ गलत किया, उनको अपना कर्मा फेस करना पड़ेगा। One last, angels are telling me, एक और है यहाँ पे आपके लिए। Which one? Blue one, yeah. Your spouse is craving for your attention, yeah. So आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, आपके पति आपके पत्नी, वो आपके अटेंशन के लिए क्रेव कर रहे हैं, ठीक है, उनको आपका अटेंशन चाहिए, ठीक है। आप उनकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो, आप उनकी तरफ ध्यान दीजिए, ठीक है। सो ये मैसेज आ रहा है। ओके, लेट्स सी आपके लिए क्या लेटर्स नंबर्स आ रहे हैं। यस, मेरे कलेक्टर्स के लिए क्या लेटर्स या नंबर्स हैं। Okay, I am listening D U, Delhi University. Thirty six definitely किसी की एज है, thirty six, thirty nine. Okay, hmm, X, आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं अभी किसी से, या ऐसा कुछ आ रहा है यहाँ। हम्म, somebody wants to say hi, hi to you, yeah, okay, his, him, okay, wire, कुछ वायर से रिलेटेड आ रहा है। हम्म, Something to do with wire, तार से रिलेटेड कुछ बात आ रही है, कुछ इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड बात आ रही है। क्वीन, डिवाइन फेमिनिन, ठीक है, हम्म, दैवीय ऊर्जा, ओके, हम्म, लव, हम्म, लव you कोई बोल रहा है, हम्म, see, okay, somebody wants to propose you, I love you, hmm, कोई सो रहा है, किसी को नींद आ रही है, somebody sleeping, right, doctor, dim आ रही है किसी के यहाँ, लाइट कुछ डिम, आपकी लाइट डिम करने की कोशिश करी, ठीक है, आपके कॉन्फिडेंस को लो करने की कोशिश करी, ब्लॉकेजेस क्रिएट करने की कोशिश करी आपकी लाइफ में, या कोई होमवर्क वगैरह करवा रहा है किसी को, रुइन, आपके रिलेशनशिप को रुइन करने की कोशिश करिए, वियर्ड, या कुछ वियर्ड की बात आ रही है, वियर्ड, हम्म, हम, किसी का नेम है लवी, या हम्म, मैरिड, किसी का बर्थडे हो सकता है थर्ड सितंबर को होता हो या थर्ड जून को होता हो, right, six of March, ninth of March, thirty nine किसी की एज है, थर्टी सिक्स किसी की एज है। हम्म, मूवी देख रहा है कोई, या somebody is watching movie, hmm, या somebody is watching movie. London, Heathrow, L H R, कुछ वाइल्ड आ रहा है, वाइल्ड एनिमल, वाइल्ड एनिमल, क्या कोई नेम आ रहा है यहाँ पे? मोर, ओके, किसी का सरनेम आ रहा है यहाँ पे, मोरे, मोरी, मोरे, हम्म, ओके, कुछ डिजीज आ रही है यहाँ पे, डिजीज का नेम आ रहा है, एस टी डी, हम्म, You wild, don't know क्या है ये, कुछ मूव्ड, हम्म, मूव्ड, कोई ट्रांसफ़र हुआ है किसी का, समबडी मूव्ड फ्रॉम समवेयर, कोई कहीं से मूव हुआ है कहीं किसी नई जगह। एच आर, हरियाणा। लाई, कोई झूठ बोलता है, किसी ने झूठ बोला किसी से, लाइड, लाइड यू, कुछ लाइड की बात आ रहा है, कुछ झूठ, you lied या लाइड यू, कुछ लाइड यू आ रहा है, you lied, okay. Maybe कोई, अ, लेटा हुआ है, somebody is lying somewhere, right. Removed, okay, hmm, removed, spirits ने रिमूव कर दिया है ऐसे लोगों को आपकी लाइफ से, रिमूव्ड, है ना। जो भी ब्लैक मैजिक वगैरह था वो रिमूव कर दिया गया है। या हम्म, I L U, okay, okay. Really, कोई रियली बोल रहा है, रिमूव्ड, रेमी, वेड, ओके, किसी की शादी वगैरह हो रही है, wedding, wed, wed me, I am listening, wed me, wed me, hmm, mother in law, hmm, कुछ मदर इन लॉ आ रहा है, M I L W, mother in law, her, her mother in law, okay, do, her mother in law do, okay, कुछ यहाँ पे आ रहा है, her mother in law do, I U V, okay. So ये कुछ लेटर्स और नंबर्स हैं, ये आपके लिए स्पेसिफिक हो सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड्स बनाकर आपको हिंट देने की कोशिश करी, आपको बेटर पता है ये कहाँ पर आपको क्या मैसेज दे रहे हैं, राइट। सो राइट, सो इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड कर रही हूँ फ्रेंड्स, ओके। एंड, uh, सो इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड कर रही हूँ फ्रेंड्स। एंड आपको बताया जा रहा है कि जो भी डिफ़िकल्ट साइकिल थी आपकी लाइफ में, जो चैलेंजेस थे वो आउट हो चुके हैं, ठीक है। You are unstoppable and, uh, nothing can stop you, even आप खुद को भी स्टॉप नहीं कर सकते हो। ये जो आपकी SUCCESS KI AANDHI है, ठीक है, ये बेसिकली ये काम आपको ईश्वर ने सौंपा है, ईश्वर के एम्प्लॉय हैं आप, ठीक है। सो उनके बताए हुए काम पर आप लगे हुए हो एंड, uh, अब आप खुद को भी नहीं रोक सकते हो you are unstoppable okay so ये मैसेज आ रहा है आपके लिए। आपकी लाइफ में डेफिनेटली किसी ने लव स्पेल वगैरह करा था ताकि आपके सेक्रल चक्रा को ब्लॉक किया जा सके, ठीक है? आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑरेंज कलर पहनिए एंड uh, आपके और आपके पार्टनर के ऊपर जो लव स्पेल किया गया था वो बैकफायर हो चुका है, ठीक है? सो नथिंग टू वरी चीज़ें ठीक हो जाएँगी एंड uh, हताश निराश मत होइए, हर रिलेशनशिप से आपको बहुत सारा प्यार मिलने वाला है, ठीक है? सो, इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड कर रही हूँ friends. Thank you so much, thanks a lot and I hope and pray for the best for all of you. I love you all from the bottom of my heart. Thank you.